जय हिंद साथियों, welcome to self study classes with Sumit Jain YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट हो चुका है, तो सभी लोग लाइव आ जाएं और सभी को वीडियो को शेयर भी करना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये वीडियो है, कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर आज हम फिर से चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो आपको वीडियो को लाइक करना है, फिर वीडियो को शेयर भी करना है, ठीक है। तो स्टार्ट होने वाला है दोस्तों आज का ये वीडियो, और जो भी अभी तक टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं वो टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए आपको टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करना है, फिर उसमें सर्च करना है I A S study trick और ज्वाइन हो जाना है, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करेंगे दोस्तों आज का ये वीडियो, महत्वपूर्ण प्रश्नों पर यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो आपका जो पहला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान को सबसे पहले प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया? तब आपको बताना है। चार विकल्प हैं, सभी लोग बताएंगे कौन सा वो आपका टाइगर उद्यान है जिसे सबसे पहले जो है प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया है। तो सभी लोग बताएंगे क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर। सभी लोगों को आंसर बताना है फटाफट से। तो आपका पहला विकल्प है कान्हा किसली, बांधवगढ़, सतपुड़ा या फिर पेंच। तो सभी लोग आंसर बता रहे हैं कि जो कान्हा किसली है ये आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कान्हा किसली जो है इसे सबसे पहले टाइगर रिजर्व के रूप में घोषित किया गया, जो कि कहां पर है? मंडला में है। ये चीज भी आपको याद रख लेना है। और ये बारहसिंगा प्राणी के लिए संरक्षण के लिए इसके लिए जाना जाता है, ब्रेडरी प्रजाति का, ठीक है। अब आपका अगला क्वेश्चन, अगला जो उत्तर आपको हो जाएगा वो कान्हा किसली सही हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखो, मध्य प्रदेश के किस जिले में माधव राष्ट्रीय उद्यान है? तो आपका दूसरा क्वेश्चन है, आपको बताना है मध्य प्रदेश के किस जिले में माधव राष्ट्रीय उद्यान है। तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार विकल्प हैं। पहला है आपका शिवपुरी, है ना, दूसरा है आपका मंडला, होशंगाबाद या फिर पन्ना। तो कौन से जिले में माधव राष्ट्रीय उद्यान है ये चीज हमें बतानी है। तो सभी लोग आंसर बताएंगे। पर्यटन शहर भी माना जाता है शिवपुरी, प्रथम पर्यटन शहर। और ये जो शिवपुरी है यहाँ पर तात्या टोपे की तात्या टोपे को फांसी भी दी गई थी, ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है। और शिवपुरी जो है मध्य प्रदेश के माधव राष्ट्रीय उद्यान के लिए जाना जाता है, सभी को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, खाद्य श्रृंखला का अभिप्राय है इनमें से किसके द्वारा ऊर्जा अंतरण होता है? हमें बताना है खाद्य श्रृंखला का क्या अभिप्राय है और इनमें से किसके द्वारा ऊर्जा अंतरण होता है, जल्दी से बताएंगे। नहीं, ये जो है आपको बताना है, जल्दी से बताना है, चार विकल्प हैं, सभी लोग बताएंगे। भूगर्भ से धरातल की ओर ऊर्जा अंतरण होता है, निम्न अक्षांश से उच्च अक्षांश की ओर होता है, एक जीवों से दूसरे जीवों को, या इनमें से कोई नहीं। तब आपका प्रश्न तीन का जो उत्तर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही बताया है कि एक जीवों से दूसरे जीवों को क्या होता है, है ना। उत्तर आपका हो जाएगा सा नंबर, सा नंबर आपका बिल्कुल सही है, ठीक है, सा। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, पर्यावरण का अजैव अवयव है या फिर अजैव घटक है, तो वो कौन सा है? पर्यावरण का अजैव घटक बताना है, सभी लोग बताएंगे पर्यावरण का अजैव घटक कौन सा होता है। तब आपका राइट आंसर क्या होगा? वनस्पति, जानवर, वायु या इनमें से कोई नहीं। तो चार विकल्प हैं, चार में से एक का चयन करना है। पर्यावरण का अजैव घटक बताना है। सभी को पता है कि जो पर्यावरण है वो अजैव और जैव घटकों से मिलकर बनता है, और इसका जो अजैव घटक हो जाता है वो हो जाता है विकल्प नंबर सा या फिर विकल्प नंबर सी, यानी कि वायु। वायु आपका बिल्कुल सही है, ठीक है, सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकरण कौन है? सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकरण बताना है। हरे पौधे हैं, जानवर हैं, वायु है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सौर ऊर्जा का हमें बताना है, है ना, सबसे बड़ा जो यौगिकरण माना जाता है वो कौन माना जाता है? होते हैं वो सौर ऊर्जा के सबसे बड़े यौगिकरण माने जाते हैं। ए नंबर आपका सही हो जाएगा। और इन्हें जो कहा जाता है वो कहा जाता है उत्पादक। क्या कहा जाता है इन्हें? उत्पादक कहा जाता है। हरे पौधे को प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा ये क्या बनाते हैं? अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, और ये सौर ऊर्जा के सबसे बड़े यौगिकरण माने जाते हैं। तब अगला क्वेश्चन है, भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहां पर है? तो चार विकल्प हैं आपके सामने, देहरादून, भोपाल, जबलपुर या इनमें से कोई नहीं। तो वन अनुसंधान संस्थान बताना है। चार विकल्पों में से सभी लोग एक आंसर बताएंगे। भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहां पर है? तो क्या हो जाएगा आपका उत्तर? जल्दी से लिखें कमेंट में। और आप सभी ने जो उत्तर बताया है कि भारत में जो वन अनुसंधान संस्थान है वो कहां पर है? देहरादून में, ठीक है। और एक मध्य प्रदेश में जो वन अनुसंधान संस्थान है इसी की जो शाखा है वो जबलपुर में है। भोपाल में वन प्रबंधन है ना, वन प्रबंधन संस्थान है, वन प्रबंधन संस्थान ये भोपाल में है। तो ये चीज भी आपको याद रखनी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेंगे। अगला क्वेश्चन है अपना, निम्न में से कौन सा अपघटन योग्य है? तो अपघटन योग्य बताना है कौन सा है। सभी को पता है कि जो अपघटक होते हैं वो क्या होते हैं?
पृथ्वी के मैतर, अगर आपसे पूछा जाए कि पृथ्वी के मैतर किसे कहा जाता है तो वो कहा जाता है, आपका विकल्प आपका सही होगा जो अपघटन योग्य है। तब आपका राइट जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? सभी ने बताया है, क्या बताया है? विकल्प नंबर जो बी है आपका, चमड़े की बेल्ट। चमड़े की बेल्ट आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। चमड़े की बेल्ट अपघटन योग्य है, बी नंबर बिल्कुल सही होगा। लोहे की कील ए नहीं है, प्लास्टिक भी नहीं है, तो बी नंबर आपका बिल्कुल सही होगा। राष्ट्रीय वानस्पतिक उद्यान कहां पर स्थित है? राष्ट्रीय वानस्पतिक बताना है, कोलकाता में है, बेंगलुरु में है, लखनऊ में है या इनमें से कोई नहीं। तो चार विकल्प और हमें चयन करना है ए बी सी डी। राष्ट्रीय वानस्पतिक उद्यान कहां पर स्थित है ये चीज बतानी है, सभी लोग आंसर बताएंगे। प्रश्न क्रमांक है अपना आठ और अपनी नेक्स्ट क्लास होगी बाल विकास का जो ओल्ड पेपर है दो हज़ार ग्यारह का, उसका उसको सॉल्व करवाएंगे आपको, ठीक है। तो बाल विकास का नेक्स्ट आपका पेपर होने वाला है दो हज़ार ग्यारह का, उसको सॉल्व हम करवाएंगे। तब आपका जो राइट आंसर होगा वो कहां पर है? लखनऊ। लखनऊ यानी कि जो विकल्प नंबर बी है। राष्ट्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान भी लखनऊ में है, उत्तर प्रदेश की राजधानी भी लखनऊ है, ठीक है। अब सभी को बताना है कि आलू अनुसंधान संस्थान कहां पर है। तो आपका यहां पर तो उत्तर वानस्पतिक जो उद्यान है वो लखनऊ में है, लेकिन आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ है ये सभी लोग कमेंट में लिखेंगे फटाफट से। तब तक आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृदा अपरदन रोका जा सकता है वन रोपण द्वारा, अति चराई द्वारा, दोनों द्वारा या इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपको बताना है। प्रश्न क्रमांक आपका आठ है और आठ का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? मृदा अपरदन रोका जा सकता है तो किसके द्वारा रोका जा सकता है? सभी लोग आंसर बताएंगे प्रश्न क्रमांक आठ का। तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा, मृदा अपरदन रोका जा सकता है तो वन रोपण, वन रोपण द्वारा रोका जा सकता है। आ नंबर इसका सही हो जाएगा, ठीक है। जिनका जो वो है क्या है, जिनकी धारणा बनी है कि उपर्युक्त जहां दोनों आता है वो सही होता है, तो ये बिल्कुल भी धारणा अपनी निकाल लें। इसलिए मैंने इस विकल्प को यहां पर दोनों दिया है और उत्तर वन रोपण एक दिया है कि दोनों हमेशा नहीं होता, उपर्युक्त सभी हम जो घास रहती है या वृक्ष रहते हैं वो मृदा को जकड़े रहते हैं। तब अगला क्वेश्चन हमें बताना है, चिपको आंदोलन मूल रूप से किसके विरुद्ध था? तब सभी बताएंगे जल प्रदूषण या फिर ध्वनि प्रदूषण या दोनों या वन कटाई के। तो आपका प्रश्न क्रमांक नौ का आंसर सभी लोगों को बताना है। आपका नेट थोड़ा सा देख लें, मैं भी मोबाइल में आप चेक कर रहा हूं, किसी भी प्रकार की कोई बफरिंग नहीं हो रही है। तब हमें बताना है चिपको आंदोलन मूल रूप से किसके विरुद्ध था? जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, दोनों या फिर वन कटाई। तो चिपको आंदोलन उत्तराखंड से संबंधित है, सुंदरलाल बहुगुणा इससे संबंधित है, लेकिन मूल रूप से किसके विरुद्ध था तब आपको पता होनी चाहिए। और आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा?
वन कटाई। वन कटाई यानी कि जो विकल्प नंबर आपका डी है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, वन कटाई आपका सही है। तब अगला क्वेश्चन आपके सामने है, पारिस्थितिक तंत्र में तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं? आपको पता है कि जो व्यवस्थित पारिस्थितिकी शब्द की जो व्यवस्थित परिभाषा दी है वो हैकेल महोदय ने दी है, है ना। तो आपको बताना है कि पारिस्थितिक तंत्र में तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं? रासायनिक चक्र, जैव भू रासायनिक चक्र, भूवैज्ञानिक चक्र या फिर भू रासायनिक चक्र। तो प्रश्न क्रमांक दस है और दस का उत्तर हमें ए बी सी डी के माध्यम से बताना है। तब आपका राइट आंसर क्या होगा? पारिस्थितिक तंत्र में तत्वों के चक्रण को क्या कहा जाता है? तब आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विकल्प नंबर बी, बी यानी कि जैव भू रासायनिक चक्र आपका सही होगा। बी नंबर जिन्होंने बताया है उनका आंसर बी नंबर बिल्कुल सही होगा, बी नंबर। ठीक है, जैव भू रासायनिक चक्र को कहा जाता है। तब अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, दो भिन्न समुदायों के बीच का संक्रांति क्षेत्र क्या कहलाता है? दो भिन्न समुदायों के बीच का संक्रांति जो क्षेत्र है वो क्या कहलाता है? इकोटाइप, इकेड, इकोस्फीयर या फिर इकोटोन। तो प्रश्न क्रमांक हमारे सामने ग्यारह है और ग्यारह का उत्तर हमें बताना है कि दो भिन्न समुदायों के बीच का जो संक्रांति काल कहा जाता, संक्रांति क्षेत्र है वो जल्दी से बताएंगे। दो भिन्न समुदायों के बीच संक्रांति क्षेत्र कहलाता है तो क्या कहलाता है? तब अधिकांश लोगों ने जो उत्तर बताया है वो बताया है इकोटोन। इकोटोन यानी कि जो विकल्प नंबर डी है आपका वो बिल्कुल सही हो जाएगा। डी नंबर ग्यारह का आपका डी नंबर बिल्कुल सही होगा। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है, स्वपोषी जीव के अंतर्गत आते हैं तो क्या आते हैं? स्वपोषी जीव के अंतर्गत हमें बतानी है। चार विकल्प हमारे सामने मौजूद है, मानव, हरे पौधे, खरगोश या फिर शेर। तो आपका राइट आंसर बताना है, स्वपोषी जीव के अंतर्गत आते हैं तो कौन आते हैं? प्रश्न क्रमांक बारह और बारह का आंसर सभी बताएंगे। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? स्वपोषी जीव के अंतर्गत आते हैं, कौन आते हैं? तब अधिकांश लोगों ने बिल्कुल आंसर सही बताया है कि जो होते हैं हरे पौधे, हरे पौधे यानी कि जो विकल्प नंबर आपका बी है वो स्वपोषी जीव के अंतर्गत आते हैं और बी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाए। फल को खाता है, फूल को खाता है, पत्ती को या फिर तना को खाता है। तब आंसर क्या होगा प्रश्न क्रमांक तेरह का? टिड्डा पौधे के किस भाग को खाता है? खाता है बता का आंसर हमें बताना है और तेरह का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा पत्ती। पत्ती यानी कि जो विकल्प नंबर आपका सा है वो बिल्कुल सही होगा। ठीक है, टिड्डा पौधे के किस भाग को खाता है? तो पत्ती को खाता है, पत्ती।
अगला क्वेश्चन देख लो। अगला क्वेश्चन है, जलीय परितंत्र का अजैविक घटक कौन सा है? जलीय परितंत्र का हमें बताना है प्रश्न क्रमांक चौदह का अजैविक घटक कौन सा माना जाएगा। प्रश्न क्रमांक चौदह। मेरे भी मेरा भी मोबाइल चल रहा है, मेरे मैं भी मोबाइल में सभी के कमेंट देख रहा हूं, लेकिन ऐसा तो कहीं नहीं लग रहा कि कहीं बफरिंग हो रही है। तो जलीय परितंत्र का अजैविक घटक कौन सा है? हाइड्रिया है, कमल है, पिस्टिया है या प्रकाश ऊर्जा है। तब आपका राइट आंसर क्या होगा प्रश्न क्रमांक चौदह का? तो जलीय परितंत्र का जो अजैविक घटक है वो कौन सा है? तब आपका प्रकाश ऊर्जा, प्रकाश ऊर्जा यानी कि जो विकल्प नंबर आपका बी है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, प्रकाश ऊर्जा आपका सही होगा। ठीक है, डी नंबर आपका सही होगा। पता नहीं क्यों आप लोगों के मोबाइल में बफरिंग हो रही है, लेकिन अगला क्वेश्चन देखते हैं। यौगिक लवण एवं अम्ल पारिस्थितिकी तंत्र के किस घटक से संबंधित हैं? उत्पादक से संबंधित हैं, जैविक से संबंधित हैं, निर्माणक से संबंधित हैं या फिर अजैविक से संबंधित हैं। यौगिक लवण एवं अम्ल पारिस्थितिकी तंत्र के किस घटक से संबंधित हैं? चार विकल्प हैं, चार में से हमें बताना है। तब प्रश्न क्रमांक हमारा पंद्रह है और पंद्रह का आपका जो उत्तर होगा वो क्या होगा? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा प्रश्न क्रमांक पंद्रह का? अधिकांश लोग डी बता रहे हैं, कुछ लोग ए बता रहे हैं, लेकिन आपका जो उत्तर होगा वो होगा डी, यानी कि अजैविक घटक के अंतर्गत आएंगे। यौगिक लवण एवं अम्ल पारिस्थितिक तंत्र के अजैविक घटक, यानी कि डी नंबर आपका बिल्कुल यहां पर सही होगा। अगला क्वेश्चन देखो, ओजोन परत पाई जाती है समताप मंडल में, क्षोभ मंडल में, मध्य मंडल में या इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न क्रमांक सोलह और सोलह का राइट आंसर क्या होगा हमें बतानी है कि जो ओजोन परत है वो पाई जाती है तो कहां पाई जाती है। सभी लोग बिल्कुल आंसर बताएंगे, सही आंसर बताना है, सभी को पता भी होने चाहिए। क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, सरल है। तब आपका राइट जो आंसर होगा कि जो ओजोन परत है वो पाई जाती है समताप मंडल, यानी कि ए नंबर आपका सही होगा। ओजोन परत कहां पाई जाती है? समताप मंडल में पाई जाती है। बिल्कुल राइट आंसर ए नंबर आपका बिल्कुल सही है। तब अगला क्वेश्चन देखते हैं, गंगा यमुना का संगम होता है तो कहां होता है? सभी लोग बताएंगे और इसे क्या कहा जाता है, एक क्वेश्चन भी आपको बताना है। गंगा यमुना का संगम कहां होता है और इसे कहा क्या जाता है? इलाहाबाद, कोलकाता, रामेश्वरम या इनमें से कोई नहीं। तो गंगा यमुना का संगम सभी लोग बताएंगे ये कहां पर होता है और इसे क्या कहा जाता है। तब आपका राइट आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा?
तो आपका बिल्कुल सही आंसर है क्या है? विकल्प नंबर एक इलाहाबाद। और इलाहाबाद यानी कि प्रयाग है ना, प्रयागराज इसे कहा जाता है। तब अगला क्वेश्चन है, यह मत किसने प्रस्तुत किया है कि सारे असंतोष का स्रोत परिवार है? मार्क्स ने, मर्टन ने, कूले ने या इनमें से कोई नहीं। तो यह मत किसने प्रस्तुत किया कि सारे असंतोष का जो स्रोत माना जाता है वो परिवार माना जाता है? तो आप उत्तर क्या बताएंगे चार विकल्पों में से? यह मत प्रस्तुत किसने किया कि ये जो असंतोष का, सारे असंतोष का स्रोत परिवार माना जाता है? तब सभी लोग बिल्कुल आंसर सही बताएंगे। तब आपका जो राइट आंसर हो जाएगा साथियों वो होगा मार्क्स। मार्क्स यानी कि जो विकल्प नंबर आपका ए है यानी कि आ है वो आपका सही होगा। मार्क्स ने यह मत प्रस्तुत किया कि सारे असंतोष का जो स्रोत है वो परिवार है, यानी कि ए नंबर आपका बिल्कुल सही होगा। अगले क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, केरल में नायरों के संयुक्त परिवार को क्या कहते हैं? तारवाड़, गोतुल, इलाम या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर बताना है प्रश्न क्रमांक अठारह का। केरल आपको पता होगा है ना, केरल में हमेशा मैं बताता हूं कि यहां पर पेरियार अभ्यारण्य है, है ना, जो सबरीमला मंदिर के लिए जाना जाता है। और केरल में नायरों के संयुक्त परिवार को क्या कहा जाता है? तब प्रश्न क्रमांक अठारह का आपका उत्तर हो जाएगा तारवाड़, यानी कि जो विकल्प नंबर आपका ए है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ए नंबर। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एकांतिक नाभिकीय परिवार की अवधारणा किसकी है? एकांतिक नाभिकीय परिवार की अवधारणा बताना है। T Parsons, Colin Bell, I P Desai या इनमें से कोई नहीं। एकांतिक नाभिकीय परिवार की जो अवधारणा है वो किसकी है? तब सभी लोग आंसर बताएंगे प्रश्न क्रमांक उन्नीस का। इसमें कुछ सरल प्रश्न है तो कुछ कठिन प्रश्न भी हैं, पूरे के पूरे आंसर आपके सरल नहीं है पूरे प्रश्न। तो आपका उत्तर हो जाएगा टी पार्सन्स, यानी कि जो विकल्प नंबर आ है वो बिल्कुल आपका सही हो जाएगा, आ नंबर। ठीक है, एकांतिक नाभिकीय परिवार की अवधारणा जो है टी पार्सन्स साहब ने दी है और ये जिन्होंने बताया है उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। खेल में सामाजिक आदान प्रदान के एक रूप की तरह किसने देखा? मतलब सामाजिक आदान प्रदान के रूप में खेल को बताना है, खेल को सामाजिक आदान प्रदान के रूप में किसने देखा है? पार्सन्स ने, पार्टेल ने, देसाई ने या इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न क्रमांक बीस है और बीस का आंसर हमें बताना है। खेल को सामाजिक आदान प्रदान के रूप में की तरह किसने देखा है? तो सभी लोग उत्तर बताएंगे।
आपका आंसर क्या हो जाएगा? खेल को सामाजिक आदान प्रदान के रूप में देखा है तो वो पार्टेल, पार्टेल यानी कि जो आपका बी नंबर आपका बिल्कुल सही होगा, पार्टेल, पार्टेल सही होगा। और आपने देखा होगा ना, खेल की बात आई है तो क्रिकेट में एक पटेल थे, पार्थिव पटेल, पार्थिव पटेल थे, तो पटेल से हम पार्टेल याद रख लेंगे, पार्टेल है ना। पार्टेल ने आदान, सामाजिक आदान प्रदान के रूप में देखा है। अगला क्वेश्चन है, पालतू पशु नहीं है तो कौन सा नहीं है? बिल्कुल सरल क्वेश्चन है, सभी लोग आंसर बताएंगे इक्कीस का। रोज आपकी साढ़े छह बजे कक्षा इसी प्रकार से होगी, है ना। तो पालतू पशु नहीं है तो कौन सा नहीं है? बकरी, गाय, भैंस या इनमें से कोई नहीं। तब आपका आंसर क्या हो जाएगा? पालतू पशु कौन सा नहीं है? सभी का आंसर बिल्कुल सही आएगा क्योंकि प्रश्न भी बिल्कुल सरल है। पालतू पशु बताना है, सभी लोग देखते हैं रोज, और आपका आंसर हो जाएगा कि इनमें से कोई नहीं, यानी कि जो विकल्प नंबर डी, बकरी भी पालतू है, भैंस भी पालतू है और गाय भी पालतू है, तो डी नंबर आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा, है ना। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, रेगिस्तान का जहाज किसे कहा जाता है? घोड़ा को, ऊंट को, गधा को या इनमें से कोई नहीं। तो रेगिस्तान का जहाज बताना है हमें, किसे कहा जाता है? प्रश्न क्रमांक बाईस, और बाईस का बिल्कुल सरल सा प्रश्न है, और सरल सा प्रश्न जब आ जाता है तो बिल्कुल राइट आंसर सभी लोग बताते हैं, और बिल्कुल आपका सही है कि ऊंट, यानी कि जो विकल्प नंबर आपका बी है वो सही होगा। ऊंट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है।